Good afternoon everybody, I welcome you all in today's session. स्वागत है सभी का आज की क्लास में। हम लोग डिस्कस कर रहे हैं विलियम Shakespeare को एंड उसमें हम लोगों ने स्टार्ट करा है सेशन, आ, ये सेक्शन सॉनेट्स वाला है ना, सॉनेट्स पे पहले बात कर रहे हैं। सो, कल की जो हमारी क्लास हुई थी उसमें हम लोगों ने, आ, थोड़ा बहुत ओवरव्यू जाना था सॉनेट से रिलेटेड, उसका स्ट्रक्चर क्या होता है और किस तरीके से rhyme scheme and everything else is there. फिर हम लोगों ने दो सॉनेट्स डिस्कस किए थे, याद है सभी को कौन कौन से? सॉनेट नंबर 18 और सॉनेट 29। फर्स्ट लाइन याद है? एक बार कमेंट करके बताइए। सॉनेट 18 का है जो हमारा फर्स्ट लाइन कौन सा है एंड सॉनेट 29, ठीक है, ठीक है। तो कंटिन्यू करेंगे आज का session sonnets. Now some of the other points. Ji good afternoon, स्वागत है। आज तो अटेंड कर पा रहे हो लाइव, है ना? एक्चुअली मैं लगातार नहीं कर सकती ना, फिर क्लासेस में थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है सेट वगैरह करने में, तो ये वाला इसी टाइम में रहे तो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। सो एक्स्ट्रा जो पॉइंट्स हैं सॉनेट से रिलेटेड उसको एक बार को देख लेते हैं। एक्स्ट्रा पॉइंट्स क्या हैं? ये जब हमारे सॉनेट्स पब्लिश हुए थे, है ना, इनके साथ ही पब्लिश हुआ था एक long narrative poem. Venus and Adonis जितना लॉन्ग नहीं है but yes it's long poem. और उसका क्या नाम था? A Lover's Complaint. A Lover's, ये एक फीमेल के वॉइस में है, लेडी के वॉइस में है। जनरली जैसे पहले के जो वर्क होते थे हमारे, ज़्यादातर आपने देखे होंगे मेल पर्सपेक्टिव से या नरेटर, ज़्यादातर जो हमारे नॉवेल्स होते हैं उनके नरेटर कौन होते हैं? मेल होते हैं। बट यहाँ पे, अ, एक फीमेल पर्सपेक्टिव है। जो ये लवर्स कंप्लेंट है वो एक फीमेल का है, लेडी का है। अच्छा ओके जी, ठीक है। तो सॉनेट के साथ साथ याद रखेंगे, जब सॉनेट हमारा पब्लिश हुआ था उसके साथ ही एक लॉन्ग पोयम भी पब्लिश हुआ था, A Lover's Complaint, ठीक है। इसके बारे में आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे। इसके अलावा दूसरा पॉइंट, दो हमारे सॉनेट्स इस पूरे कलेक्शंस में से ऐसे हैं जो कि पहले पब्लिश हो चुके थे। वो कौन-कौन से हैं? सो सॉनेट नंबर 138, सॉनेट 138 एंड 144, ये प्रीवियसली Published in 1599। किसके साथ? द पैशनेट पिलग्रिम। इस कलेक्शन के अंदर कौन-कौन से सॉनेट्स? 138 और 144। सो दो क्वेश्चंस हमारे बन गए यहाँ पे। एक क्वेश्चन क्या बना कि सॉनेट्स के साथ और कौन सी पोएम पब्लिश हुई थी, और हमारा आंसर क्या हो जाएगा? लवर्स कंप्लेंट। दूसरा क्वेश्चन हो गया कि इसमें से और कौन से ऐसे सॉनेट्स हैं जो इससे पहले, मतलब जब थॉमस थॉर्प ने पब्लिश किया था उससे पहले पब्लिश हो चुके थे, और वो थे हमारे सॉनेट 138 और 144। कहाँ पे हुए थे? पैशनेट पिलग्रिम के अंदर। इसके बाद हमारे पूरे कलेक्शंस में से जो फर्स्ट 17 सॉनेट्स हैं, यानी सॉनेट 1 से लेकर के सॉनेट 17 तक, इनको कहा जाता है प्रोक्रिएशन सॉनेट्स। प्रोक्रिएशन सॉनेट्स क्यों? क्योंकि हमने कल डिस्कस किया था सॉनेट 18, तो उससे पहले तक के सॉनेट 1 से लेके सॉनेट 17 तक को क्या कहा जाता है? प्रोक्रिएशन सॉनेट कहा जाता है। एंड क्यों कहा जाता है? क्योंकि पूरे में, मतलब लगातार ऑलमोस्ट इन एवरी सॉनेट जो पोएट हैं हमारे, वो कॉन्स्टेंटली जो यूथ है जिसकी बात की जा रही है उसको कह रहे हैं कि you are very beautiful and you should procreate, मतलब तुम्हारा सन होना चाहिए, सो दैट जो ये ब्यूटी है, ये जो हैंडसमनेस है, ये आगे कंटिन्यू हो, तुम्हारे से तक ही ना रह जाए सिर्फ। तो फर्स्ट 17 सॉनेट्स 1 से लेके 17 तक कहा जाता है प्रोक्रिएशन सॉनेट्स। और जो लास्ट 2 सॉनेट्स हैं उनको ग्रीक सॉनेट कहा जाता है। मेरे ख्याल से कल भी ये मैंने बता दिया था आपको पिछली वाली क्लास में, है ना। Last 2 sonnets they are Greek sonnets. किसको डेडिकेटेड है? क्यूपिड को, क्यूपिड को। फिर डेडिकेशन है डब्ल्यू एच को। डेडिकेशन किसको है? डब्ल्यू एच को। अब इसको लेकर के आपके 5, 8, 15 गेस वर्क्स हैं, अजम्पशंस हैं लोगों के कि शायद डब्ल्यू एच ये होगा, शायद डब्ल्यू एच वो होगा। सो हम उतने ज़्यादा डिटेल में तो नहीं जाएँगे, बट हाँ थोड़ा बहुत हम लोग भी इसके अंदर कवर करेंगे कि ये भाई ये डेडिकेशन जो डब्ल्यू एच है ये कौन है। तो दो लेकर के चल रहे हैं हम लोग। फर्स्ट William Herbert, William Herbert ये हैं अर्ल ऑफ पेम्ब्रोक और सो फर्स्ट फोलियो भी इन्हीं को डेडिकेट होने की वजह से ज्यादातर चांसेस लगते हैं कि किसको है ये, विलियम हर्बर्ट को, अर्ल ऑफ पेम्ब्रोक। कुछ लोग का मानना है कि ये एच डब्ल्यू भी हो सकता है, मतलब नॉट नेसेसरी कि इसमें कौन सा वाला इनिशियल नाम के लिए है। जी गुड आफ्टरनून प्रतिभा, कौन सा वाला इनिशियल नाम के लिए है और कौन सा वाला इनिशियल सरनेम के लिए है, नहीं कंफर्म है। सो कुछ लोग का मानना है कि ये और किसके लिए हो सकता है, हेनरी रिट्सले, ये है earl of Southampton, earl of Southampton. And इनको कौन-कौन से वर्क डेडिकेट हुए थे? Of long poem Venus and Adonis and Rape of Lucrece. So कुछ लोग का अनुमान है कि ये कौन हो सकता है, हेनरी रिट्सले। ओके प्रतिभा, इससे पहले हम लोगों ने क्या डिस्कस किया, हल्का सा मैं आपको दिखा दे रही हूँ। ये हम लोगों ने शुरू किया थोड़े से extra points related with sonnets, और ये कुछ पॉइंट्स शुरू में बताया मैंने कि सॉनेट जो हमारा ये पब्लिश हुआ था थॉमस थॉर्प के वजह से, उसमें एक लॉन्ग पोएम भी है आखिर में, जब 154 सॉनेट्स फिनिश हो जाते हैं तो लास्ट में एक लॉन्ग पोएम भी है, कौन सा, A Lover's Complaint, तो ये याद रखेंगे। दूसरा, ये दो सॉनेट्स इससे पहले पब्लिश हो चुके थे 1599 में, 1599 में। और किस वर्क के अंदर? द पैशनेट पिलग्रिम के अंदर। और वो कौन-कौन से हैं? 138 और 144। ठीक, फर्स्ट 17 सॉनेट्स को कहा जाता है प्रोक्रिएशन सॉनेट्स, लास्ट 2 सॉनेट्स को ग्रीक सॉनेट्स जो क्यूपिड के ऊपर बेस्ड है। और अभी हम लोग बात कर रहे थे डेडिकेशन की। ये जो सॉनेट्स हैं ये डेडिकेटेड है डब्ल्यू एच को, और मोस्ट प्रोबेबली ये डब्ल्यू एच कौन है? विलियम हर्बर्ट या हेनरी प्रिट्सले। दोनों के ही चांसेस हैं क्योंकि विलियम हर्बर्ट को ये ऐप पे ही कह रहे हो ग्रामर वाले में, देख लेती हूँ मैं। नहीं, ऑर्डर में ही तो है। आई डोंट नो आपको दिखेगा नहीं दिखेगा। पहले है सब्जेक्ट प्रेडिकेट, फिर एक्टिव पैसिव वाला, फिर पार्ट ऑफ स्पीच, फिर वर्ब, एडजेक्टिव, एडवर्ब, प्रोनाउन और ऑक्सिलरी। क्लास नंबर 8 ऑर्डर में है। C one, C two, C three, C four, C five, C six, C seven और सी एट, ये क्लासेस हुई हैं। ग्रामर की क्लास आपकी पहले थोड़ी शुरू हो गई थी, तो कुछ एक क्लासेस हो रखी होंगी आपके ज्वाइन करने से पहले, देख लेना उनको, है ना, ऑर्डर में है। एक बार रिफ्रेश कर लेना अगर आपकी कोई दिक्कत होगी तो, ठीक है। तो ये हम लोगों ने डेडिकेशन पढ़ ली है और इसमें विलियम हर्बर्ट और हेनरी प्रिट्सले ये दो हो गए। उसके बाद अब हम लोग बात करेंगे थोड़े से दो तीन और पॉइंट्स जो कि एक्सेप्शंस हैं, और वो क्या हैं। एक्सेप्शंस के अंदर सॉनेट 99, इसके अंदर है 15 लाइंस। सॉनेट 126, इसमें है 6 कपलेट्स और टू ब्लैंक लाइंस। तो जहाँ पे भी वो ड्राफ्ट वगैरह रहा होगा, जहाँ से नहीं प्रतिभा सही है, मैंने ऐप में चेक कर लिया है। आप अपना एक बार को ऐप या तो फिर से थोड़ा सा इंस्टॉल करके कर लेना। ये देखो सब कुछ है सही से, ठीक। सिक्स कपलेट्स और टू ब्लैंक लाइंस। और फिर सॉनेट 145, इस ये किसमें है? इयाम्बिक टेट्रामीटर में। सो, क्यों ये एक्सेप्शंस हैं, ये तीन एक्सेप्शंस क्यों हैं? क्योंकि हमारे सॉनेट्स वैसे होते हैं कितने, 14 लाइंस के, है ना, पर ये क्यों डिफरेंट है? क्योंकि उसके अंदर 15 लाइंस हैं। सो, अलग हटके क्या है उसमें हम लोग याद रखेंगे सॉनेट 99 जिसके अंदर है 15 लाइंस। सॉनेट 126 क्यों अलग है? क्योंकि जो हमारा स्ट्रक्चर है, आपने देखा हुआ है क्वाट्रेन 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 और फिर नीचे कपलेट, विलियम Shakespeare के सॉनेट्स के अंदर है ना, चार लाइन चार लाइन चार लाइन और दो लाइन का कॉम्बिनेशन होता है। तो इसमें छह कपलेट हैं और दो ब्लैंक लाइंस हैं, इसलिए ये बाकी के सॉनेट से भी हमारा स्ट्रक्चर में अलग है। और सॉनेट 125 के अंदर इयाम्बिक टेट्रामीटर है। एक्चुअली सब में क्या है, बाकी के जितने हमारे सॉनेट्स हैं उसमें होता है इयाम्बिक पेंटामीटर, इसलिए भी ये थोड़ा सा रूटीन से ट्रैक से हटके है। कौन से वाला? सॉनेट 145। तो ये तीन हैं जो हमारे बाकी के सॉनेट से अलग हैं स्ट्रक्चर वाइज, ठीक। तो ये कुछ थे हमारे एक्स्ट्रा पॉइंट्स। एक्सेप्शंस पढ़े हमने, डेडिकेशन के बारे में जाना, पहले 17 को लास्ट टू को क्या कहते हैं, इससे पहले कौन से पब्लिश हो चुके थे और साथ में कौन सा वर्क पब्लिश हुआ है। अब हम लोग बात करेंगे अपने आगे के सॉनेट्स की। तो मैं आपको, अ, तो टॉप 5 सॉनेट्स हम लोग क्लास के अंदर डिस्कस कर रहे हैं, टॉप 5 आउट ऑफ दीज 154। और ये जो टॉप 5 है इनकी लाइंस वगैरह को ज़रूर याद रखिएगा। इसके बाद क्या होगा कि मैं थोड़े से आपको टॉप 20 फर्स्ट लाइन बता दूंगी कि उसमें पूरे सॉनेट भले ना आपको याद हो, पर हाँ ये जो टॉप 20 है ना इनकी पहली लाइन हम लोग याद रखेंगे।
पॉइंट समझ रहे हो? जो टॉप 5 है उसमें तो हमें ये पूरा याद होना चाहिए कि अगर कहीं से भी कोई भी लाइन आ गया, अगर ये भी आ गया but thy eternal summer shall not fade, तो हमें पता होना चाहिए कि हाँ ये सोनेट 18 से लिया गया है। या आखिरी की दो लाइंस आ गई, so long as man can breathe और eyes can see, so long lives this and this gives life to thee, ये आ गया तो हमें पता होना चाहिए कि हाँ भाई सोनेट 18 से है। सो वो जो टॉप 5 है वो तो हम लोग एक एक लाइन याद करेंगे, ठीक है, डन है। टॉप 20 की हम लोग पहली वाली लाइन याद करेंगे, shall I compare thee to a summer's day. So अभी ये 5 कर रहे हैं हम लोग, पहले 18 हमारा हो गया, 29 कल हम लोगों ने किया था, ये क्या था, when in disgrace with fortune and men's eyes, when in disgrace with fortune and men's eyes. इसके अंदर क्या था, पोएट अपनी सिचुएशन को लेकर के दुखी था कि भाई मैं ऐसे हूँ, मैं वैसे हूँ, मेरे पास लोगों जैसा स्किल, लोगों जैसा टैलेंट नहीं है, लेकिन जब मैं तुम्हें याद करता हूँ तो फिर मैं सबसे ज्यादा वेल्दी हूँ। ये हो गया। अब नेक्स्ट है 116। 116 को समझेंगे। इसका पहला लाइन फटाफट याद कीजिए, सोनेट 16 फर्स्ट लाइन। अभी तक मेरे ख्याल से जो दो हमने करे हैं 18 और 29, इनकी पहली लाइंस याद हो गई होंगी सबको, फर्स्ट वाली लाइंस है ना, ठीक। 116, Let me not to the marriage of true minds. Let's remember the first line, Sonnet 116. Let me not to the marriage of true minds. तो अगर ये लाइन देकर के पूछ देंगे कि ये कौन सा सोनेट है तो हमें आना चाहिए कि ये सोनेट 116 है। अब इसके अंदर क्या है, इसमें कह रहे हैं कि भाई ले-, अ, आपके वो राइम स्कीम वगैरह सेम है तो उस पर नहीं बात करते हैं। यहाँ पे कह रहे हैं कि भाई मैं ये एडमिट नहीं करना चाहता। क्या चीज़, जैसे ये एडमिट इम्पेडिमेंट्स लिखा है ना कि मैं ये चीज़ एडमिट नहीं करना चाहता, वो क्या है, मैरिज ऑफ ट्रू माइंड्स के ऊपर फोकस किया जा रहा है। मैरिज ऑफ ट्रू माइंड्स मतलब एक साथ जो एक सोच रखने वाले हैं, एक थॉटेड प्रोसेस रखने वाले हैं, उनकी बात हो रही है यहाँ पे। Love is not love which alters when it alteration finds. तो वो सच्चा प्यार नहीं है। देखो मैरिज किसकी होनी चाहिए, जो लोग ना मतलब अपने जो थॉट प्रोसेस है उस चीज को लेकर के ऑनेस्ट हैं या सच बोलते हैं या सेम विचारधारा है उनकी, वो लोग साथ में होने चाहिए। Love is not love which alters when alteration happens. तो अगर मान लो कुछ हो गया, किसी वजह से सिचुएशन में चेंजेस आ गए, मतलब पहले जो इतना ब्यूटीफुल था अब वो उतना ब्यूटीफुल नहीं है, या कोई और दिक्कत आ गई, कोई बीमारी है, कोई फाइनेंशियल स्टफ है, और प्यार बदल गया तुम्हारा, तो वो प्यार नहीं है। Love is not love which alters, मतलब बदल जाए, which changes when it alteration finds. ये राइम करने के लिए फाइंड्स को बाद में कर दिया गया है, तो ये बदल जाए जब one of the situation changes, one of the situation, उसको कुछ बदलाव मिला और वो बदल गया, तो वो सच्चा प्यार नहीं है। और bends with the remover to remove, oh no it is an ever fixed mark. ठीक, तो ये भी क्या कह रहा है कि भाई ये जो हमारे, अ, जैसे आपके स्टॉर्म आते हैं, तूफान, और वहाँ पे एक आपको याद होगा लाइट हाउस, जो, अ, जो जहाज आते हैं और उनको ऐसे, अ, लाइट दिखाता है ताकि इस-, उनको समझ में आ जाए कि ये किनारा है और यहाँ पे आना है, काइंड ऑफ थिंग। तो वो ऐसे कहा जा रहा है कि ये ना क्या है, एवर फिक्स्ड मार्क है। जैसे लाइट हाउस होता है वो हमेशा उस जगह पे रहता है ऊँचा सा और लोगों को रोशनी दिखा रहा होता है, उसी तरीके से प्यार भी हमारा क्या है, वो एवर फिक्स्ड मार्क है, उस तरीके से बदलता नहीं है कि कभी यहाँ और कभी वहाँ। तो उसी तरीके से प्यार को कहा जा रहा है कि ये ऐसे एवर चेंजिंग सा नहीं है कि आज उस पे दिल आ गया कल उस पे दिल आ गया। So let me not to the marriage of true minds admit impediments. Love is not love which alters when it alteration finds or bends with the remover to remove. कह रहे हैं कि भाई ये ऐसा नहीं है। ये है क्या एक्चुअली? ये है एक एवर फिक्स्ड मार्क जो हमेशा एक ही सिचुएशन में या एक ही तरीके से रहता है। कितने तूफान आए, कितनी बुरी परिस्थितियाँ आए, वो आपको हिला नहीं सकते, वो आपको डिगा नहीं सकते। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। It is an ever fixed mark. जरूर याद रखिएगा कौन से सोनेट से है, 116 से। That looks on the tempests, storm, and is never shaken. उसको कभी भी कोई हिला डिगा नहीं सकता। It is the star to every wandering bark. Star, जैसे वो कहते हैं ना, ध्रुव तारा ऊपर आसमान में होता है और वो लोगों को हमेशा बता रहा होता है कि ये सही डायरेक्शन है, इस दिशा में जाना चाहिए। तो वो कभी भी साथ नहीं छोड़ता, वो वहाँ पे है, है ना। और जो भी इधर उधर भटक जाते हैं, रास्ता भूल जाते हैं, उनको क्या करता है, सही रास्ता दिखाता है। ये लव है। लव कभी भी तूफानों से घबराता नहीं है और सही रास्ता दिखाता है। Whose worth is unknown although his height be taken.
जिसकी वैल्यू कैलकुलेट नहीं की जा सकती है, है ना। वर्थ अननोन मतलब वैल्यू कैलकुलेट नहीं की जा सकती, मतलब हम नहीं कह सकते कि ये दस हजार का है, बीस हजार का है, एक लाख का है, लेकिन बहुत ऊँचा है। उसका जो पोजीशन है वो क्या है, बहुत ऊँचा है। फिर love is not time's fool, though rosy lips and cheeks within his bending sickle's compass come. Love alters not with his brief hours and weeks, but bears it out even to the edge of doom. Doom कहते हैं जब सब तबाह हो गया, जब सब तबाह हो गया उस चीज को, तो वो क्या कहा जा रहा है यहाँ से देखिए, ये एक तो ये टाइम्स फूल लिखा है, ये जो फूल होता है ना, जो विलियम Shakespeare के प्लेज होते थे उसमें आपने कैरेक्टर्स देखा होगा, पेज होता था, फूल होता था, किंग लियर वाले के अंदर एक फूल है जो परमानेंट किंग लियर के साथ रहता है और उसको सही बातें बताता है और काफी विटी स्टेटमेंट्स हैं उसके। तो एक तरीके से आप सर्वेंट, गुलाम समझ लीजिए। तो love is not time's fool, personification है यहाँ पे, कैपिटल में लिखा गया है, वो उसके, अ, उसमें नहीं है, कंट्रोल में नहीं है। लव जो है वो टाइम का फूल नहीं है, मतलब वो उसका नौकर नहीं है, वो उसको गुलाम नहीं है, उसके कंट्रोल में नहीं है। Though rosy lips and cheeks within his bending sickle's compass come. तो हिज बेंडिंग सिकल किसके, टाइम के। अब ये जो लोगों के रोजी लिप्स हैं, लोगों के चीक्स हैं, जो कि बहुत खूबसूरत हैं, ये आते हैं टाइम के बेंडिंग सिकल के अंदर, मतलब समय के साथ क्या हो जाते हैं, खराब हो जाते हैं, ये चले जाते हैं, झुर्रियाँ आ जाती हैं, हम उतने खूबसूरत नहीं रह जाते हैं जब बूढ़े हो जाते हैं तो। तो टाइम के कंट्रोल में रोजी लिप्स, चीक्स हैं, लेकिन लव नहीं है। कहते हैं ना जिसका सच्चा प्यार होता है उसके बाहरी सुंदरता से उसका कुछ लेना देना नहीं होता। तो सेम स्टफ यहाँ पे भी बताया जा रहा है। Love alters not with his brief hours and weeks, ये नहीं कि थोड़ा सा भाई कुछ समय बाद बदल गया प्यार, but bears it out even to the edge of doom, एकदम तबाही के किनारे तक, मतलब डूम्सडे, जिस दिन पूरी दुनिया तबाह हो जाएगी तब तक चलता है। एज ऑफ डूम मतलब डूम्सडे। कुछ लोग कहते हैं प्रलय आएगा, कुछ लोग कहते हैं जल जाएगी दुनिया, जो भी, पर वो जो प्यार है सच्चा प्यार, वो डूम्सडे तक चलेगा। If this be error and upon be proved, I never writ nor no man ever loved. ठीक, तो अगर कह रहे हैं कि भाई अगर मैं ये सब जो कह रहा हूँ ये गलत है और ये तुम प्रूव कर दोगे, कि मैंने जो ये सब बातें कही हैं इसको मेरे अगेंस्ट प्रूफ कर दोगे, proof against me. I never writ nor no man ever loved. तो मान लो कि मैंने कभी नहीं लिखा, I never wrote, मैं मान लूँगा कि मैंने कभी कुछ नहीं लिखा और ना ही कभी किसी आदमी ने सच्चा प्यार किया है। नो मैन एवर लव्ड, ये आपके कपलेट के अंदर मेंशन है। सो, किसको डेडिकेटेड है ये? Love को। Love को डेडिकेटेड है। Love की बात हो रही है कि Love ऐसा नहीं है जो समय के साथ बदल जाए। हाँ, समय के साथ रोजी लिप्स और चीक्स बदल जाते हैं, बट Love नहीं। तूफानों से नहीं घबराता और वो उसके स्टार की तरह हमेशा परमानेंट वहाँ पे साथ में रहता है, सपोर्ट करता है, मार्गदर्शन देता है, काइंड ऑफ थिंग, और एकदम आखिर तक रहता है। कब तक? डूम्सडे तक। और ये सब जो मैं ऊपर कह रहा हूँ अगर ये गलत है और तुम मुझे गलत प्रूफ कर देते हो तो ये मान लो कि मैंने कभी लिखा नहीं है और कभी किसी ने सच्चा प्यार किया नहीं है। This is our sonnet 116। फिर से देख ले lines. Let me not to the marriage of true minds admit impediments. Love is not love which alters when it alteration finds or bends with the remover to remove. Oh no, it is an ever fixed mark that looks on tempests and is never shaken. It is the star to every wandering bark, whose worth's unknown, although his height be taken. Love is not time's fool, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखिएगा। किसने कहा है love is not time's fool? Question आ सकता है हमारा। कौन से सोनेट से लिया गया है love is not time's fool? 116 से। Love is not time's fool, though rosy lips and cheeks within his bending sickle's compass come. Love alters not with his brief hours and weeks, but bears it out even to the edge of doom. If this be error and upon me proved, I never writ nor no man ever loved. अच्छा है ना? नेक्स्ट करें 130। ये था हमारा सोनेट 116।
ठीक है, नेक्स्ट अब हम लोग कौन सा करने वाले हैं, 130। तो कौन कौन से कर लिए हम लोगों ने सोनेट अभी तक? 18 हो गया, 29 हो गया और 116 हो गया। 18, 29, 116। और इनकी पहली लाइन याद हो गई सभी को? कोशिश कीजिए, करते चलिए। अब देखें 130, ये बहुत ही ज्यादा यूनिक सोनेट है। वाई दिस इज यूनिक? क्योंकि जिस समय की हम लोग बात कर रहे हैं या आज के टाइम में भी जब भी किसी लेडी को डिस्क्राइब करना होता है, उसकी ब्यूटी को डिस्क्राइब करना होता है, तो हम ना कैसे वर्ड्स यूज कर रहे होते हैं कि जैसे वो भी चीक्स वाला पढ़ा था हम लोगों ने, लिप्स हैं, चीक्स हैं और सिल्की हेयर है और बहुत ही स्लेंडर फिगर है, मतलब पूरा फेमिनिन तरीके से कि एकदम डेलिकेट, एकदम नाजुक और एकदम फेमिनिन। विलियम Shakespeare ने यहाँ पे एक तरीके से सार्कास्टिक रिमार्क करा है, मजाक बनाया है किनका, जो उस तरीके के मेजरमेंट्स मेंशन करते हैं अपनी हीरोइंस के लिए जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। अगर आप वैसे भी विलियम Shakespeare के प्लेस को देखें, सो रोजलिंड है और या मिरांडा है या फिर ओलिविया है, जो भी हमारे ये कैरेक्टर्स हैं ना, ये ऐसे लगेगा आपको कि हाँ इस तरीके के होते हैं। जैसे all swell that ends well है, बर्ट्रम, हेलेना, हेलेना उसके पीछे पीछे जाती है और प्रूफ करती है और उसके जो नियम होते हैं बर्ट्रम के वो फॉलो करती है, जबकि उसको पता है बर्ट्रम उसको लोअर रैंक का मान रहा है, प्यार नहीं कर रहा, साफ साफ चिट्ठी लिख के भाग गया है। तो मतलब रीजनेबल हीरोइंस हैं। The taming of the shrew के अंदर एक लाउड कैरेक्टर को डेवलप करा विलियम Shakespeare ने, जो कि हर किसी से खराब बोल रही है। फिर उसको किस तरीके से जो मेल मेंबर है, उसका हस्बैंड है, उसने उसको टेम करा, जिसके ऊपर वो प्ले है पूरा। तो यहाँ पे एक तरीके से सार्कास्टिक रिमार्क करा है उन्होंने बाकी के जो हमारे पोएट्स हैं, राइटर्स हैं, जो कि बहुत बढ़ा चढ़ा के इम्पॉसिबल मेजरमेंट्स में प्रेजेंट करते हैं अपनी हीरोइंस को। देखिए, my mistress's eyes are nothing like the sun. तो वो क्या कह रहे हैं कि भाई जो मेरी मिस्ट्रेस है, मैं जिसकी तारीफ कर रहा हूँ, मतलब जिसके बारे में बता रहा हूँ, उसकी आँखें ना कहीं से भी किसके जैसी नहीं है, सन के जैसे नहीं है। Not like sun at all. Coral is far more red than her lips red. मतलब ऐसे दूसरा कोई राइटर होता तो कहता कि उसके lips are as red as coral, लेकिन वो कह रहे हैं कि नहीं, उसके जो लिप्स हैं वो कोरल जितने रेड नहीं है, कोरल ज्यादा रेड है, लिप्स नहीं है। इफ स्नो बी वाइट, अगर तुम स्नो को सफेद कहते हो, if snow be white Why then her breasts are dun, मतलब जो उसका स्किन कलर है वो क्या है, ब्राउन है। मतलब हमारी जो यहाँ पे जिसकी बात हो रही है वो फेयर स्किन्ड लेडी नहीं है, जिसको कहा जाता है कि भाई ज्यादातर पहले के जितने भी एक्सप्लेन होते हैं कि फेयर और खूब ब्यूटीफुल और ये और वो, तो नहीं है। If hairs are wires, if hairs are wires, अगर हम लोग बाल को वायर कह सकते हैं, black wires grow on her head. तो ऐसे स्मूथ सिल्की वेवी बाल नहीं है, बल्कि क्या है, वायर्स हैं। तो ये आपका पहला क्वाट्रेन, चार लाइंस, और किसको डिस्क्राइब किया गया है, मिस्ट्रेस को। पहली लाइन में मिस्ट्रेस, मिस्ट्रेस के आईज को, दूसरे में लिप्स को, तीसरे में स्किन को, एंड फिर चौथे वाले में हेयर्स को डिस्क्राइब किया गया है। और आईज को किसके साथ, सन के साथ, लिप्स को कोरल के साथ, एंड स्नो और स्किन करके मैं यहाँ पे कंपेयर किया गया है, एंड हेयर को वायर्स के साथ। I have seen roses damasked red and white, but no such roses I see in her cheeks. फिर अब ये जो दो लाइन आई इसमें क्या कह रहे हैं कि भाई मैंने बहुत सारे ऐसे रोजेस देखे हैं जो कि रेड वाइट होते हैं, पर ऐसे किसी भी रोज का शेड मुझे उसके चीक्स में नहीं दिखता। वो सफेद और लाल की जो बहुत गोरे होते हैं ना, उनमें जरा सा भी कुछ बात होती है तो उनका ऐसे बिल्कुल चेहरे पे ब्लड आने लगता है, दिखने लगता है, तो उनके ना बिल्कुल ऐसे पिंक पिंक से रेड से चीक्स हो जाते हैं। तो कह रहा है ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ऊपर ही बता दिया गया है कि भाई क्या है, स्किन ब्राउन टाइप में है, डन है। And in some perfumes is there more delight. अब किसकी बात की जा रही है, खुशबू की। भाई जो कुछ एक ऐसे हमारे परफ्यूम्स होते हैं जो हमें बहुत डिलाइट प्रेजेंट करते हैं। Than then in the breath that from my mistress reeks. पर इस तरीके का कोई भी डिलाइट उसके ब्रेथ से नहीं आ रहा है कि मतलब वो सांस से उसके खूब खुशबू आ रही हो, ऐसा कुछ नहीं है। I love to hear her speak. मुझे उसकी बातें पसंद हैं, वो जब बात करती है मुझे बहुत अच्छा लगता है। Yet well I know that music hath a far more pleasing sound. लेकिन लोग ये कंपेयर करते हैं कि her voice is music to my ears. Generally क्या लाइन लिखा जाता है, her voice is, ये मेटाफर है, her voice is music to my ears. पर Shakespeare क्या कह रहे हैं? Music hath a far more pleasing sound. भाई म्यूजिक म्यूजिक है, बहुत प्लीजिंग है, मुझे उसकी बातें पसंद है, मुझे उसकी आवाज पसंद है, लेकिन म्यूजिक नहीं। भाई म्यूजिक तो बहुत अच्छा है। I grant I never saw a goddess go. कभी भी ऐसे नहीं लिखा कि भाई कोई गॉडेस चल रही हो। My mistress when she walks treads on the ground. वो किस पे चलती है? जमीन पे, जैसे चलते हैं वैसे चलती है। ऐसे नहीं लगता है कि जैसे कोई गॉडेस मूव कर रही हो। एंड कपलेट में, and yet by heaven I think my love as rare as any she belied belied with false compare. मैं किसी भी फॉल्स कंपैरिजन की मुझे नीड नहीं है। फॉल्स कंपैरिजन कि Love है, है ना, एंड येट बाय हेवन मतलब प्रॉमिस कर रहा हूँ, भगवान कसम जैसे कहते हैं, I think my love as rare as any. जैसे लोग कहते हैं ना कि मेरा Love रेयर है, जैसा मैं प्यार करता हूँ वैसा कोई प्यार नहीं करता होगा, तो मेरा Love भी वैसा ही रेयर है। And yet by heaven I think my love as rare as any she belied with false compare. मुझे इसकी जरूरत नहीं है, उसके फॉल्स कंपैरिजन की जरूरत नहीं है। सत्येंद्र क्लास के साथ ही लगी हुई होगी, देखना पीछे वाली क्लास में, इससे पहले वाली जो क्लास है <coughs> सबके साथ लगी हुई है पीडीएफ, अभी चेक कर लीजिए। ग्रामर के साथ भी है और ये आपके लिटरेचर ब्रिटिश के अंदर भी है। लिटरेरी पीरियड्स में क्लास के साथ ही है, Shakespeare's बायोग्राफी भी और Shakespeare's सोनेट में भी, तीनों में है पीडीएफ। कंफर्म कीजिए चेक करके, कोई और भी चेक कर लीजिए सत्येंद्र के अलावा भी।
ठीक, सो हम लोगों ने कौन सा पढ़ा है? Sonnet 130। My mistress's eyes are nothing like the sun, coral is far more red than her lips red. If snow be white, why then her breasts are dun. If hairs be wires, black wires grow on her head. I have seen roses damasked red and white, but no such roses see I in her cheeks. And in some perfumes is there more delight than in the breath that from my mistress's reeks. I love to hear her speak, yet well I know that music hath a far more pleasing sound. I grant I never saw a goddess go. My mistress, when she walks, treads on the ground. And yet, by heaven, I think my love as rare as any she belied with false compare. हाँ, ये लिटरेरी डिवाइस वाली क्लास मैंने साथ में ही लगा दिया, मतलब जो दूसरे बैच में पढ़ाने जा रही थी तो मुझे लगा आप लोग का भी साथ साथ में होता जाएगा। तो बस जिस जिस दिन लिटरेरी डिवाइस वाली क्लास होगी उस दिन डबल क्लास होगी, अदरवाइज आपके टाइम पे लिटरेचर 2 बजे और 7 बजे ग्रामर करेंगे। ठीक है, ये हो गया। अब एक और हम लोग देख लेते हैं लास्ट सोनेट, कौन से वाला? 38, सोनेट नंबर 138। इसमें क्या है? इसमें एक तरीके से कहा जा रहा है कि वो भी झूठ बोल रही है और मैं भी झूठ बोल रहा हूँ, और हम दोनों को पता है कि हम क्या कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, लेकिन हम साथ में हैं। ये भी बहुत ज्यादा फेमस है क्योंकि पता है हमें कि व्हाट इज हैपनिंग देयर, वो क्या कह रही है, मैं क्या कह रहा हूँ, लेकिन हम क्या हैं, हम एक तरीके से उस चीज को बिलीव कर रहे हैं और साथ में हैं। सो, जो डार्क लेडी वाला सेक्शन है वो हमारा चल रहा है, और विलियम Shakespeare या पोएट जो भी आप कहना चाहें उसका लेडी के साथ किस तरीके का रिलेशन है उस चीज को दिखाया जा रहा है। थोड़ा यहाँ पे आपको <clears throat> आ, मतलब रोमांटिक ना होकर के सेक्सुअल तरीके से प्रेजेंट किया गया है जो उनका रिलेशनशिप है। जैसे जब यंग लॉर्ड का था, यंग लॉर्ड वाले में ना बिल्कुल ऐसे लव और रोमांटिक और उस तरीके से प्रेजेंटेशन था, पर यहाँ पे जो लेडी है उसके साथ छोटी है, एज में ज़्यादा छोटी है, और ये जो रिलेशनशिप है वो ऐसे दिखाया गया है कि it's more about sexual relationship. So poet is old, अब इसको आप Shakespeare समझिए, पोएट समझिए, बट पोएट इज ओल्ड और जो वो लेडी है वो यंग है, और दोनों एक दूसरे से झूठ बोल रहे हैं, लेकिन इसी झूठ को भी वो ऐसा मान रहे हैं कि नहीं वो सच कह रही होगी, काइंड ऑफ थिंग। और हिपोक्रेसी है, सोशल हिपोक्रेसी ऐसी होता है। बहुत सारे आप रिलेशनशिप देखते हैं जो कि ऐसे मैचिंग वाले नहीं होते, बट लोग साथ में हो रहे होते हैं, तो उस चीज़ को ही थोड़ा सा यहाँ पे दिखाया गया है। ठीक है, एक एक करके देखते हैं किस बारे में बात हो रही है। जी चेक कर लिया पीडीएफ? आया नहीं कमेंट किसी का? कोई नहीं। 138, When my love swears that she is made of truth. अब ये जो लेडी है, पोएट कह रहा है कि मेरा जो लव है, लेडी जो है, कसम खा रही है, कसम खा रही है कि वो क्या है, हमेशा सच बोलती है। She is made of truth. I do believe her, और मैं उसकी बात मानता हूँ कि हाँ वो जो है वो हमेशा सच बोलती है। Though I know she lies, मुझे अंदर से पता है कि वो झूठ बोलती है, लेकिन जब वो कहती है कि मैं सच बोलती हूँ, मैं उसके ऊपर विश्वास करता हूँ। That she might think me some untutored youth, मतलब जैसे कि इनएक्सपीरियंस्ड, इसको मान लीजिए इनएक्सपीरियंस्ड, कि मैंने बहुत दुनिया नहीं देखी हुई है, और कहते हैं ना कि बच्चा मत समझो, मैंने बहुत स-, देखा हुआ है, मुझे पता है क्या है क्या नहीं है। तो उस तरीके से कि उसको लगता है दैट मैं एक अन इनएक्सपीरियंस्ड यूथ हूँ, मुझे चीज़ों की जानकारी नहीं, मुझे नहीं पता, और unlearned in the world's false subtleties, कि ये जो झूठ है दुनिया के अंदर मैं उसके अंदर आ गया हूँ। इस तरीके से ये फर्स्ट क्वाट्रेन है। तो मेरा लव जब कहती है कि वो सच बोलती है हमेशा, मैं उसकी बात पे विश्वास करता हूँ, जबकि मैं अंदर से जानता हूँ कि वो झूठ बोल रही है। उसे ऐसा लगता है कि मैं कोई इनएक्सपीरियंस्ड पर्सन हूँ जिसे, जिसने दुनिया के अंदर जो चीजें चल रही हैं उसको नहीं देखा हुआ है। आगे, Thus vainly thinking that she thinks me young, although she knows my days are past the best. तो वो क्या है, वो क्या मतलब ऐसे दिखाती है कि मैं ना बहुत यंग हूँ, कम एज का हूँ, मतलब जवान हूँ अभी, बट उसको पता है कि मेरे जो अच्छे दिन हैं वो जा चुके हैं। मतलब जब मैं स्ट्रांग था, हेल्दी था, यंग था, वो चीजें बीत चुकी हैं, मतलब अब मैं क्या हूँ, ओल्ड पर्सन हूँ, पर वो सामने से ऐसे दिखाती है जैसे मैं बहुत यंग हूँ, और वो प्रेज करती है। Thus vainly thinking that she thinks me young, although she knows my days are past the best. बीत चुके हैं, अब मैं थोड़ा बुढ़ा हो गया हूँ। Simply I credit her false speaking tongue. अब इसके लिए किसको तारीफ जा रही है? जो वो झूठ बोलती है, बार बार कहती है कि तुम यंग हो, तुम यंग हो, तुम यंग हो। On both sides thus is simple truth suppressed. हम दोनों अपने अपने एंड पे झूठ को दबा के रखे हुए हैं और ऐसे दिखा रहे हैं कि भाई तुमसे ज्यादा, मतलब तुम मुझे यंग लगते हो और स्ट्रांग लगते हो और ये है वो है, दिखा रहे हैं झूठ झूठ पे। आगे चलते हैं। But wherefore says she not she is unjust. तो ये हम यहाँ पे ये क्यों कह रहे हैं कि भाई वो अनट्रू है, क्यों नहीं कह रही है ना। But wherefore says she not she is unjust and wherefore say not that I am old. एक तरीके से अपने रेटोरिक क्वेश्चन है, वो क्यों नहीं कह रही कि वो झूठ बोल रही है और मैं क्यों नहीं कह रहा कि मैं ओल्ड हूँ। हम दोनों ही तो झूठ बोल रहे हैं भाई। अगर वो मुझे सामने से यंग कह रही है तो मैं भी तो कह सकता हूँ ना कि नहीं मैं ओल्ड हूँ, मेरी एज हो गई है, अब मैं उतना यंग नहीं हूँ। तो ये क्वेश्चन उठा रहे हैं दोनों के ऊपर ही। ये बट है ना, देखिए आपके ऑक्टेव के बाद बट आ गया। She says she not she is unjust and wherefore say not that I that I am old. Oh love's best habit is in seeming trust. जो प्यार है वो सबसे ज्यादा किस चीज पे डिपेंड करता है? ट्रस्ट के ऊपर। तो मेरे ऊपर ट्रस्ट करो, मैं तुम्हारे ऊपर ट्रस्ट करूँ। And age in love loves not to have years told. और ये सच्चे प्यार के लिए हमें साल गिनने की जरूरत नहीं है कि हम गिने कि हाँ हम इतने साल से प्यार कर रहे हैं तो हमारा सच्चा प्यार है, काइंड ऑफ थिंग। तो यहाँ पे थोड़ा सा लव को डिफाइन किया गया है। ओ love's best habit is in seeming trust and age in love loves not to have years told. Therefore I lie with her and she with me. यहाँ पे आपका डबल मीनिंग है। And in our faults by lies we flattered be. कि हमने अपने जो रिलेशनशिप है उसको स्मूथ बना रखा है with the help of lies.
अब कुछ लोग का मानना है, जो क्रिटिक्स हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कह रही हूँ, कुछ लोग का मानना है कि ये जो लाए है ये झूठ को दिखा रहा है। कुछ जो ज्यादा मतलब निकालते हैं सॉनेट्स के अंदर, जैसे आप जब पढ़ते हो तो कुछ लोग का कहना होता है ना कि भाई सॉनेट्स में फर्स्ट हाफ जो है वो, अ, विलियम Shakespeare ने अपने बॉयफ्रेंड के लिए लिखा है, ही वाज होमोसेक्सुअल, ये वो। कुछ लोग का मानना है कि this is just, uh, giving tribute to one of his closest friend, ऐसे करके अलग-अलग ओपिनियंस है। कुछ लोग इसको इटर्नल लव या, अ, प्योर लव लेके चलते हैं, कुछ लोग इसमें होमोसेक्सुअल वाला पॉइंट लेकर के आ जाते हैं। उसी तरीके से क्रिटिक्स का भी दो अलग-अलग ओपिनियन है। कुछ क्रिटिक्स का मानना है कि ये जो लाए है ये झूठ को लेकर के है, कि वो मुझे, मुझसे झूठ बोल रही है कि तुम बहुत अच्छे दिखते हो और मैं खुश हूँ, मैं उससे झूठ बोलता हूँ कि हाँ तुम बहुत सच्ची हो, वो खुश है। इस तरीके से हमारा ये रिलेशनशिप चल रहा है। कुछ इसमें सेकेंड साइड क्या देखते हैं कि हमारे बीच में ये जो सेक्सुअल अट्रैक्शन है, I lie with her and she with me, उसके लिए हम दोनों एक दूसरे से झूठ बोल रहे हैं। तो दोनों ही समझ के रखिएगा, जैसा अगर कभी एग्जाम में, मुझे नहीं लगता बहुत ज्यादा इस पे फोकस करेंगे, बात करेंगे, बट दोनों अंडरस्टैंडिंग रखिएगा। एक झूठ वाला लाए और एक लेटने वाला लाए, दोनों ही लाए। And in our faults by lies we flattered be, और इस तरीके से एक दूसरे के साथ हम अपना रिलेशनशिप मेंटेन करके चल रहे हैं। तो ये हम लोगों ने करे सॉनेट्स। लास्ट वाला कौन सा है? 138। 18, 29, 116, 130 एंड 138। ये वाले सॉनेट्स, इसको बिल्कुल कोशिश कीजिएगा कि अच्छे से आपको लगभग लगभग सारी ही लाइंस अच्छे से याद हो जाएं, कि अगर यहाँ से क्वेश्चन आए तो आप ये कर सको। अब जैसे मैं आपको बता रही थी कि इसी वाले वर्क के साथ एक आपका और वर्क पब्लिश हुआ था, लवर्स कंप्लेंट, है ना, लवर्स कंप्लेंट लॉन्ग पोयम। तो वो पूरा पोयम एक एक लाइन नहीं डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि फिर वो बहुत ही ज़्यादा लेंदी हो जाएगा। मैं थोड़ा सा आपको, अ, दिखा देती हूँ।
ये अभी इस वाले क्लास के साथ लग जाएगा तो इसको थोड़ा सा रिव्यू कर लीजिएगा। लवर्स कंप्लेंट के लिए है। तो लवर्स कंप्लेंट से रिलेटेड ये किसके साथ पब्लिश हुआ था? सॉनेट्स के साथ। कब? 1609 में। How many lines are there? कितनी लाइंस हैं इसके अंदर? 320 लाइन पोयम है। किसमें लिखा गया है? राइम रॉयल में लिखा गया है। और कई लोग का मानना है कि ये Shakespeare का वर्क नहीं है, क्योंकि Shakespeare का जिस तरीके से लैंग्वेज आप प्लेस के अंदर देखते हो उस तरीके की लैंग्वेज नहीं है, बहुत ही बेसिक लेवल का लैंग्वेज है। और माना जाता है कि Shakespeare का लैंग्वेज बहुत ही ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग था, उसके अंदर बहुत सारे शेड्स आपको एक ही लाइन के अंदर देखने को मिल जाते थे, यहाँ पे ऐसा नहीं है। फिर कुछ लोग का मानना है कि ये उन्होंने बहुत शुरू में लिखा था और उस समय तक उतना कमांड नहीं आया था उनके भाषा के ऊपर। पर बहुत ही डिफरेंट ओपिनियंस है। मान के चलो कि 80% जनता का मानना है कि this is not by Shakespeare, but Shakespeare के वर्क के साथ पब्लिश्ड है। और कुछ लोग का आर्ग्यूमेंट है कि ही it is one of his earlier works, इसलिए उतनी क्वालिटी नहीं है, इसलिए Shakespeare का है लवर्स कंप्लेंट को लेकर के। अब पब्लिश थॉमस थॉर्प ने किया है तो हो सकता है कि भाई थॉमस थॉर्प ने किसी और का वर्क भी साथ में लगा दिया हो, we don't know this. Inferior poetry होने की वजह से इसको Shakespeare का नहीं माना जाता है। ये थोड़ा बहुत यहाँ पे दिया हुआ है, इसको देख लीजिएगा। अब है क्या इसके अंदर? इसके अंदर काफी हद तक हमें मोनोलॉग देखने को मिलेगा, जो किसको सुनाया जा रहा है? एक एजेड शेपर्ड को। लेडी है, मोनोलॉग एजेड शेपर्ड को। अब ये एजेड शेपर्ड कभी नहीं बोल रहा है और बाद में चला जाता है, ठीक। और क्या शिकायत है कि how she is betrayed by her lover, lover's complaint, कि किस तरीके से मेरे लवर ने मुझे धोखा दिया है। और ये जो कंप्लेन है ये एक नरेटर भी सुन रहा है, जो बाद में वो भी चला जाता है वहाँ से, सीन से। अब ये ले जो लेडी है हमारी, ये क्या बता रही है? The women tells, the woman tells of having encountered a man whom everyone loved. एक आदमी था जिसको सब लोग प्यार करते थे, और वो क्या था? मेल ब्यूटी, विट, बहुत ज्यादा सुंदर, स्मार्ट और हाजिर जवाब, है ना। फिर उसने क्या रियलाइज करा कि भाई, आ, उसने बहुत सारे इलेजिटिमेट चिल्ड्रन हैं उसके, ये है वो है, तो वो ऐसा बंदा नहीं है कि उसके साथ होना चाहिए, और कभी भी मैं उसके, उसके बातों में नहीं आऊँगी। ये लेडी ने अपने एंड पे सोच रखा है कि कभी मैं उसकी बातों में नहीं आऊँगी, धोखे में नहीं आऊँगी। हाउ एवर, यहाँ पे क्या लग गया? However when he approached her, जब वो उससे मिलता है, बात करता है, है ना, तो फिर He wept because she could not love him, और फिर वो हार मान जाती है, she gave in and slept with him, उसके साथ टाइम स्पेंड करती है। बाद में वो उसको अकेला छोड़ के चला जाता है, अबैंडन्ड। अब वो रिग्रेट कर रही है कि मैं क्यों उसके बातों में आ गई, मैं क्यों धोखे में आ गई, फिर क्या करूँ। He was so attractive that she might do the same thing again. अगर वो दोबारा आके मिलेगा, दोबारा बातें करेगा, तो शायद मैं फिर से उसकी बातों में आ जाऊँगी और उसकी हो जाऊँगी। तो ये है आपके एक तरीके से ये पोयम का पूरा लेखा जोखा कि व्हाट इज देयर, क्या चीज़ों पे फोकस किया जा रहा है। सो, एक लेडी है और लेडी ये शिकायत कर रही है, पहले एक ओल्ड मैन से कर रही होती है, फिर वो अपना ऐसे ही कंटिन्यू रखी हुई है, and this is more monologue, उसी लेडी की अपनी बात on and on and on है और उस मेल पर्सन के बारे में है जिसका उसको पता था कि वो उस, मतलब सच्चा नहीं होगा, फिर भी वो उसकी बातों में आ जाती है और वो उसको अकेला छोड़ जाता है और खूब दुखी है, कह रही है धोखा दे दिया, ये किया वो किया, लेकिन फिर कह रही है कितना सुंदर है, क्या करूँ मैं, अगर दोबारा सेम सिचुएशन आएगी तो I will fall for him again. तो ये है हमारा लवर्स कंप्लेंट। ये आज वाली क्लास में अटैच हो जाएगा पीडीएफ में, तो इसको भी एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा, ठीक है। और बाकी के जो तीन सॉनेट्स हमने डिस्कस किए वो भी। सो, अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले सेशन में। Take care, bye bye.